नंबर एक, शादीशुदा बहन या beti. घर की शादीशुदा बहन या beti अगर ससुराल से आए तो उसका कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए, उसे कुछ ना कुछ देकर विदा करना चाहिए। घर की शादीशुदा बहन या beti आपके घर से खुश होकर विदा होती है तो इससे आपके घर में सुख समृद्धि और लक्ष्मी का वास होता है। इसीलिए यदि घर की शादीशुदा बहन या beti आपके घर आए तो अपनी सामर्थ्य के अनुसार उन्हें कुछ ना कुछ देकर जरूर विदा करें। नंबर दो, किन्नर। यदि आपके घर पर किन्नर आए और आपसे कुछ मांगे तो उन्हें कभी भी खाली हाथ न जाने दें। ऐसा कहा जाता है कि किन्नर को दान देने से बुध ग्रह मजबूत होता है, साथ ही साथ घर में भी सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। नंबर तीन, संत महात्मा। यदि आपके दरवाजे पर कोई संत महात्मा आए तो उन्हें भी कभी खाली हाथ नहीं लौटाना चाहिए। ऐसा करना अपशगुन माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि संत महात्मा जब भी आए तो इन्हें कुछ ना कुछ अवश्य ही दान देना चाहिए और इनसे आशीर्वाद प्राप्त करना चाहिए। नंबर चार, अपाहिज व्यक्ति। यदि कोई लाचार व्यक्ति मदद के लिए आपके दरवाजे आता है तो उसकी मदद जरूर करें। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार ऐसे लोग शनि और राहु के प्रतीक होते हैं, जिनको दान देने से आप इन ग्रहों के प्रकोपों से बच सकते हैं। नंबर पाँच, भिखारी। यदि आपके द्वार पर कोई भिखारी आए तो उसे भी खाली हाथ न जाने दें। जरूरी नहीं कि आप उन्हें रुपए पैसे ही दें, आप उन्हें खाने के लिए, पहनने के लिए कोई भी वस्तु दे सकते हैं। हिंदू धर्मशास्त्रों के अनुसार हिंदू धर्मशास्त्रों में दान को सबसे बड़ा पुण्य बताया गया है और कहा गया है कि दान करने से मनुष्य के पाप कटने शुरू हो जाते हैं। इसलिए हमें कुछ ना कुछ दान जरूर करते रहना चाहिए। उपयुक्त ये पांच लोग शादीशुदा बहन या beti, किन्नर, संत महात्मा, अपाहिज व्यक्ति और भिखारी, जो भी कभी भी आपके द्वार पर आए तो उन्हें कभी खाली हाथ न लौटाएं, उन्हें कुछ ना कुछ दान स्वरूप अवश्य दें। इन लोगों को दान करने से आपके घर में प्रसन्नता आती है, कुंडली के कई दोष दूर हो जाते हैं, घर में खुशहाली, सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है।